नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
तो अभी हमने देखा कि एक समान वृत्तीय गति को हम कैसे परिभाषित करते हैं कि एक ऐसी वस्तु जो कि एक वृत्तीय पथ पर चल रही हो और जिसकी चाल एकदम समान रहे, तो हम देखते हैं कि उसकी दिशा हर बिंदु पर ही बदलती जाती है और ऐसी गति को हम कहते हैं एक समान वृत्तीय गति। अब मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि अगर आप एक प्रयोग से इस बात को और अच्छे से समझना चाहें कि हाँ इसकी दिशा जो है हर बिंदु पर बदल रही है, तो वो आप कर भी सकते हैं। मान लीजिए कि आपके पास कोई एक छोटी सी गेंद या लट्टू है जो कि एक धागे से बंधा हुआ है और आप इसको हवा में इस प्रकार से उछालते हैं और इसको घुमाना शुरू कर देते हैं। तो अगर आप अपने आप को सामने से देखेंगे तो आपको कुछ इस तरीके का एक आकृति नजर आएगी कि ये जो गोल गोल वाली ये गेंद है ये ऐसे घूम रही है, और अगर आप ऊपर से देखेंगे तो आपको ये गोल गोल गेंद इस तरह से घूमती नजर आएगी। अगर किसी क्षण आप इस धागे को तोड़ दें तो आप ये देखेंगे कि ये जो हमारे पास गेंद थी ये गोल गोल वृत्तीय पथ पर जाने की बजाय एक सीधे पथ पर चली जाती है। और ये जो पथ है वो कौन सा पथ है? वो पथ है इसके ऊपर इस बिंदु पे बनने वाली एक स्पर्श रेखा का पथ। मतलब कि अगर मैं इस बिंदु पे बात करूं तो जो स्पर्श रेखा बनेगी वो कुछ इस प्रकार से होगी और आप देखेंगे कि उसी पथ पर हमारी जो गेंद है वो चली जाएगी। अगर आपका धागा इस बिंदु पे टूटा होता तो आप देखते कि जो जो गोली है वो इस तरह से इस पथ पर आगे की ओर चली जाती। अगर इस बिंदु पे टूटा होता तो इस प्रकार से, इस प्रकार से, है ना। तो आप देखते हैं कि दिशा जो है वो बदलती ही रहती है। और ये जो परिभाषित हम यहाँ पे गति कर रहे हैं वो कौन सी है? एक समान वृत्तीय गति। अगर आप बात करें एथलीट की, जो कि खेल प्रतियोगिता में पार्ट लेती हैं, तो आप देखते हैं कि वो डिस्कस को फेंकते हैं या गोले को फेंकते हैं, तो वहाँ पे भी हम ये देख सकते हैं कि वो अपने शरीर को इस प्रकार से घुमाते हैं कि एक वृत्तीय गति प्रदान कर दें, और जब उनकी इच्छित दिशा उनको मिल जाती है, जहाँ पे उनको गोला फेंकने से सही दिशा मिलेगी, वहाँ पे जाकर के वो उसको छोड़ते हैं और ये देखते हैं कि ठीक उसी तरह से ये कार्य हो रहा है, जैसे कि यहाँ पे हमने ये क्रियाकलाप किया, ये प्रयोग किया कि जो गोला या डिस्कस की बात एथलीट कर रहे हैं वो अपनी दिशा में सीधे की ओर जाती है, ना कि वृत्ति पथ पर घूमे। तो इस पूरे ही प्रयोग से बात स्पष्ट हो गई कि किस प्रकार से एक समान वृत्ति गति में जो चाल है वो समान रहने के बावजूद भी जो वेग है वो बदल रहा है, क्योंकि हर बिंदु पर दिशा जो है वो बदल रही है।